महाराष्ट्र में कोरोना के कोहराम के बीच चल रही रेमडेसिविर की कालाबाजारी को लेकर कांग्रेस ने मोदी सरकार और बीजेपी पर हमला बोला है। आज कांग्रेस नेता और पूर्व सीएम अशोक चव्हाण और सुप्रिया श्रीनेत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में पकड़े गए दवा सप्लायर का संबंध बीजेपी से बताते हुए इसके लिए मोदी सरकार की खिंचाई की। अशोक चव्हाण ने कहा कि एक तरफ महाराष्ट्र में मौत का तांडव मचा रही महामारी को रोकने महाविकास आघाड़ी सरकार जी जान से प्रयास कर रही है, वहीं बीजेपी और मोदी सरकार के इशारे पर रेमडेसिविर की कालाबाजारी हो रही है। कांग्रेस ने इसके लिए बीजेपी की निंदा की है। कांग्रेस ने जहां रेमडेसिविर को लेकर बीजेपी पर हमला किया, वहीं महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने महाविकास आघाड़ी पर पलटवार किया है। फडणवीस ने कहा कि जिस मेडिकल स्टॉकिस्ट को पुलिस ने रेमडेसिविर की कालाबाजारी के अंदेशे में हिरासत में लेकर जबरन कार्रवाई की है, वह पूरी तरह से झूठी है। बीजेपी नेता ने दावा किया कि उद्धव सरकार अपनी नाकामियां छिपाने के लिए बेवजह के मुद्दों में उलझ रही है। देवेंद्र फडणवीस ने अपनी जांच कराए जाने के बयानों पर भी जवाब देते हुए कहा कि मैं महाराष्ट्र की जनता के लिए काम कर रहा हूं, इसलिए कार्रवाई से डर नहीं है।